जोश्चों नरसिंग मधर के लिए ब्रेस्रों की लिए को ना citizen inherited दोस्तों come nurse mother के लिए breast milk का लीक होना बहुतीग कौमन चीज है और कई बार delivery से पहले भी breast milk होने लगता है औन ऐसे situation में जब हम बाहर रहते हैं या friends and family के पीच में रहते हैं और हमारा breast milk leak होने लगता है तो of course I know as a mother कि हमारे लिए बहुत ही embarrassing situation जो है वो create हो जाता है कई बर हमारे कपड़े खराब हो जाते है कई बर कपड़ों में stain भी लग जाता है तो ऐसे situation का best solution होता है कि आप एक breast pad का इस्तमाल कर सकते है जो कि आपके बहते वी breast milk को बहुत ही जल्दी absorb कर लेता है और absorb करने के वज़े से आपका breast milk जो है वो leak नहीं होता है आपके कपड़े खराब नहीं होते है और आपको ऐसे embarrassing situation को face भी नहीं करना पड़ता है और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ discuss करूंगी love lab disposable breast pad के बारे में और उसकी detailed benefits के बारे में and features के बारे में और हम समझेंगे कि किस तरीके से इस breast pad का इस्तमाल करके आप full time hygienic रह सकते हैं अपने breast milk leakage को रोख सकते हैं and साथी साथ आपको stain की tension लेनी के ज़रूरत नहीं पड़ेगी so let's get the video start तो सबसे पहली चीज़ जो मुझे इस product के पसंद आए कि ये disposable है मतलब इसको आपको सिर्फ one time ही यूज़ करना है जिससे आपके लिए hygiene जो है वो यहाँ पे बनी रहती है and जिससे bacterial growth भी definitely नहीं होता है next feature जो मुझे इस product का पसंद आए कि इसमें आपको super absorbent feature मिलता है मतलब बहते हुए milk को निकलते हुए milk को बहुत ही जल्दी and fast absorb कर लेता है and absorb करने के बाद उसको gel के form में convert कर देता है जिससे leakage बिलकुल नहीं होता है and हमें amazing situation को face नहीं करना पड़ता है and साथी साथ आपको leakage से all day long lasting protection भी मिलता है next feature जो मुझे इस product का पसंद आए कि इसमें आपको honeycomb lining मिलती है जिससे बहते हुए milk को ये बहुत ही जल्दी and fast absorb तो करता ही है बस साथी साथ milk को evenly distribute करने का भी काम करता है जिसके वज़े से इस breast pad को use करने के time पे आपको बिल्कुल भी bulky या फिर heaviness का पता नहीं चलता है and साथी साथ यहाँ पे आपको double adhesive tape भी मिलता है जिसको निकाल करके बड़ी आसाली से आप अपने कपडों में लगा सकते है ultra thin है मतलब बहुत ही पतला है and इसमें आपको discrete feature मिलता है मतलब इसको पहनने के बाद भी आपको literally पता नहीं जलता है कि आपने अंदर से कुछ पहन रखा है and यह काफी lightweight and seamless भी है इसके fabric के अगर हम बात करें तो यह cotton जैसा soft है and breathable top fabric जो है वो यहाँ पे आपको मिलता है मतलब यह super soft and आपको maximum comfort यहाँ पे मिलता है and next इसके 3D design के वज़े से इसमें आपको natural contour मिलता है मतलब इसको पहनने के बाद भी breast and nipple में बहुत ही आसानी से fit हो जाता है जिसके वज़े से अगेन यहाँ पे आपको maximum absorption मिलता है and maximum comfort मिलता है इसके पीछे की तरफ से आपको waterproof protective back sheet layer मिलता है जो कि trapped milk को बड़ी ही आसानी से रोक लेता है and जिसके वज़े से आपके कपडो में भी दाग्या stain नहीं लगता है next day जो मुझे इसकी पसंद आए कि इसमें आपको हर एक pack जो है वो individually wrapped हो करके आता है जिससे hygiene जी है वो यहाँ पर maintained रहती है and आप इसको असानी से अपने hand bag में डाल करके भी travel कर सकते है and next day आपको different packs में मिलते है that is 24, 36 and 48 तो अपने requirement के हिसाब से आप यहाँ पर भी select कर सकते है so last day में आपको बोलना चाहोगे कि आपके breast milk के leakage को absorb करने के लिए यह product absolutely मुझे perfect लगा क्योंकि यह milk को बहुत ही जल्दी absorb कर लेता है उसको gel के form में convert कर देता है जिससे leakage बिल्खुल नहीं होता है and आपके कबड़ी खराब नहीं होते है आप बहुत ही confident होकर के बाहर जी है बॉक्स में दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रू कीजएगा और अगर आप हमाई चानल पे पहली बार आ रहे है तो चानल को subscribe भी कर लिजएगा हम इसे तरह की वीडियोस नहीं वो आपके लिए बनाते रहते है हम इसे तरह की वीडियोस नहीं वीडियोस नहीं वीडियोस नहीं वीडियोस